दोस्तों नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम आपके बीच काफ़ी खास प्रश्न लेकर आए हैं। देखिए, यह जो प्रश्न है नवोदय परीक्षा 2023 में पूछा गया। मेरे पास जो प्रश्न पेपर है वो उसका सेट क्रमांक है एफ। इसमें गणित में जो छप्पन नंबर का प्रश्न है ये जो है काफ़ी विवादित माना जा रहा है, इसको गलत माना जा रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर क्लियर करेंगे कि क्या वास्तव में यह प्रश्न गलत है या नहीं है, और यदि यह गलत है तो क्यों गलत है और इसका सॉल्यूशन क्या होगा। ठीक है, तो देखेंगे प्रश्न सबसे पहले क्या है। अस्सी विद्यार्थियों का एक समूह पिकनिक पर गया। इस समूह में बीस प्रतिशत विद्यार्थी लड़कियां हैं तथा शेष लड़के हैं। इसमें कितनी और लड़कियां सम्मिलित की जाएं कि समूह में लड़के सत्तर प्रतिशत हो जाए। ये चार ऑप्शन हैं, इनमें से कई विद्यार्थियों ने ऑप्शन डी को उत्तर दिया है। इस विद्यार्थी ने भी दिया है जिसका मैंने प्रश्न पेपर अभी लिया है। ठीक है, तो अब इसमें समस्या ये है कि वास्तव में क्या आठ इसका आंसर होगा। तो इसको समझने के लिए मैंने इसी प्रकार से इसी प्रश्न को तीन रूप में लिखा है। देख सकते हैं मैंने तीन अलग-अलग प्रकार से इस प्रश्न को तैयार किया है और इसमें कॉन्सेप्ट को आपको सीखने को मिलेगा। तो चलिए देखते हैं कि सबसे पहला जो प्रश्न मैंने तैयार किया है जो इसी रूप से उसको पढ़ते हैं। देखिए, साठ विद्यार्थियों की साठ विद्यार्थियों का एक समूह पिकनिक पर गया। इस समूह में बीस प्रतिशत विद्यार्थी लड़कियां हैं तथा शेष लड़के हैं। इसमें कितने और लड़कियां शामिल की जाएं कि समूह में पचहत्तर प्रतिशत लड़के हो जाएं। प्रश्न बिल्कुल हूबहू वैसी ही है, केवल इसमें संख्यात्मक आंकड़े को मैंने बदला है। तो अब इसमें देखेंगे क्या कहा जा रहा है कि एक समूह है, ठीक है, यहाँ पर एक समूह है, थोड़ा सा कहाँ पे लिखूँ, छोटा हो रहा है स्क्रीन ना, हाँ इतना करता हूँ। ठीक है, एक समूह है और समूह में जो है टोटल साठ विद्यार्थी है। क्लियर है, साठ विद्यार्थी है, उसमें से कहा जा रहा है कि साठ विद्यार्थी में से बीस विद्यार्थी लड़कियां हैं, बीस प्रतिशत। तो ये जो बीस प्रतिशत है वो लड़कियां हैं, गर्ल हैं। तो जब बीस प्रतिशत गर्ल हैं तो समूह का मान हमेशा सौ प्रतिशत होगा। कितना प्रतिशत होगा? सौ प्रतिशत। ये संपूर्ण है, ठीक है। तो ये सौ प्रतिशत में से बीस प्रतिशत क्या हुआ, लड़कियां हुई। तो शेष अस्सी प्रतिशत का मान, अस्सी प्रतिशत जो है बॉय है। क्लियर है, अस्सी प्रतिशत बॉय है। अब यहीं से हमको यह पता करना होगा कि इसमें संख्यात्मक मान कितना है। जैसे साठ का बीस परसेंट, तो साठ गुणा बीस बटा सौ है ना, साठ गुणा बीस बटा सौ। साफ तो दिख रहा है ना स्क्रीन, क्योंकि मैं थोड़ा छोटा लिख रहा हूँ, क्या थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। साठ गुणा बीस बटा सौ, तो ये एक शून्य ऊपर एक शून्य नीचे, एक शून्य ऊपर एक शून्य नीचे, बराबर बारह। तो बारह जो विद्यार्थी जो है वो गर्ल है, किसमें, इस समूह में।
अब उसी प्रकार 60 का 80 परसेंट या सीधा सीधा जब 60 में 12 लड़कियां हैं तो 12 को घटा दो 60 में से, ठीक है, ये हो जाएगा 48, 48, तो 48 जो है बालक है, बॉय है। ठीक, क्लियर यहाँ तक, इसमें ही कहा गया। अब इसमें कितने और लड़कियां शामिल किया जाए, ठीक है, तो देखो 12 में लड़कियों को शामिल करना है और तो ये जो 80 प्रतिशत है वो 70 प्रतिशत हो जाए। तो चलिए मान लेते हैं कि हम यदि हम 5 को शामिल करते हैं, 12 में 5 को शामिल करते हैं, तो जब जैसे ही हमने इसमें 5 को शामिल किया, ठीक है, जैसे ही इसमें शामिल किया तो टोटल संख्या में भी 5 की वृद्धि होगी, 60 धन 5 हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कहीं भी यह नहीं लिखा गया है कि लड़कों के स्थान पर लड़कियों को शामिल करना है। लड़कियों की संख्या ज्यों का त्यों रहेगा, लड़कों की संख्या है ना, लड़कियां और शामिल करना है तो ये 12 में से और बढ़ेगा, तब ये हो गया 65। ठीक है, तो अब ये 65 टोटल हो गया, तो 65 का क्या 80 प्रतिशत अड़तालीस रहेगा, तो ये 65 का प्रतिशत जो है 80 से नीचे चले जाएगा, तब ये 48 होगा। क्लियर है? तो इसका मतलब ये है कि ये तो स्थिर रहेगा, कौन सा, 48, 48 की संख्या में कोई बदलाव नहीं हो रहा है। हाँ, इसके प्रतिशत में बदलाव हो रहा है। पहले ये 80 प्रतिशत था, जैसे इसमें 65 हुआ इसके प्रतिशत में गिरावट होगी, क्योंकि टोटल संख्या क्या हो गया है, बढ़ गए हैं। तो अब इसको हमको मानना है 70 प्रतिशत, किसको, सॉरी 75 प्रतिशत कहा गया है। 48 को मानना है हमको 75 प्रतिशत। तो जब 75 प्रतिशत का मान, 75 प्रतिशत का मान कितना है, 48 है, तो अब हमको निकालना होगा 100 प्रतिशत का मान। 100 प्रतिशत कितना होगा, तो 48 बटा पचहत्तर गुणा 100 प्रतिशत। क्लियर है? ये इस प्रकार से बनता है। तो 25 तिया पचहत्तर, पच्चीस चौक सौ, चार एकम तीन एकम तीन और सोलह तिया अड़तालीस, सोलह गुणा चार, तो ये हो जाएगा चौंसठ। तो टोटल संख्या का मान 100 प्रतिशत का मान हो गया चौंसठ। अर्थात इस 60 को हमको चौंसठ बनाना पड़ेगा, तब कहीं जाकर ये 48 जो है 75 प्रतिशत होगा। तो इस 60 को अगर हमको चौंसठ बनाना है तो इसमें तो हम लड़कों को शामिल नहीं कर सकते और अतिरिक्त रूप से लड़कियों को शामिल करना है, तो जो 4 एक्स्ट्रा आ रहा है वही जो है लड़कियों की संख्या है। अर्थात जो 12 लड़की थे उसमें 4 को शामिल कर दो तो टोटल 16 लड़की हो जाएगी। ठीक है, अब 16 लड़की हो जाएंगे तो 16 गर्ल और 48 बॉय।
इन दोनों का टोटल हो गया चौंसठ। अब इसका प्रतिशत निकालोगे तो चौंसठ का पच्चीस प्रतिशत हो जाएगा सोलह और चौंसठ का पचहत्तर प्रतिशत हो जाएगा अड़तालीस। ठीक है, तो ये इस प्रकार से प्रश्न है, ये कॉन्सेप्ट है। अर्थात कहने का मतलब ये है कि जब समूह में नए सदस्य को शामिल करते जाएंगे तो समूह की टोटल संख्या बढ़ते जाएगी और समूह का टोटल संख्या बढ़ेगा तो पूर्व में जो प्रतिशत में बंटवारा हुआ है उसका रेशियो भी अलग-अलग हो जाएगा। ठीक है, ये हमने पहले तरीके से समझा। उसके बाद चलिए इस प्रश्न में हम थोड़ा सा बदलाव करते हैं, इसके आंकड़े को नहीं बदलते। तो ये प्रश्न अगर ऐसा होता, देख सकते हो इस प्रकार से अगर ऐसा होता कि 80 विद्यार्थियों का एक समूह पिकनिक पर गया, ठीक है, जो उसमें लिखा गया उसी को कह रहा हूँ। इस समूह में 20% लड़कियां हैं तथा शेष लड़के हैं। इसमें कितनी और लड़कियां शामिल की जाए कि समूह में लड़के लगभग 70% हो जाए। तो देखो यहाँ पर मैंने एक नया शब्द दिया, लगभग। तो इस प्रश्न में अगर यहाँ पर 70% की जगह लगभग 70% होता तो निश्चित तौर पर यह प्रश्न गलत नहीं माना जाता, लेकिन इसमें ये कंडीशन भी नहीं है। तो चलिए अगर लगभग 70% दिया जाता तो इसका उत्तर क्या होता है, इस पर भी हम बात करते हैं। ठीक है, देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, टोटल संख्या है 80, क्या है 80 है, तो 80 में से 20% क्या है, लड़कियां हैं, तो 80% क्या हो जाएंगे, लड़के हो जाएंगे। ये गर्ल है, ये बॉय है, क्लियर है। तो इसके पश्चात 80 का 20% हो जाता है आठ दूनी सोलह, सोलह, और 80 का 80% अठी अठी चौंसठ, तो यहाँ पर 16 लड़कियाँ और 64 लड़के। क्लियर है। अब इसमें कहा जा रहा है कि इसमें कितनी लड़कियां और शामिल की जाए कि इसका मान लगभग 70% हो जाए। ठीक है, तो लगभग 70% हो जाए तो अभी हमने क्या देखा कंडीशन कि जैसे जैसे हम लड़कियों की संख्या बढ़ाते जाएंगे, समूह में किसी एक सेक्शन को बढ़ाते जाएंगे, समूह का कुल संख्या बढ़ते जाएगा। तो मान के चलिए यदि हम इसको लगभग 70% माने, क्योंकि इसको 70% करना है, है ना भाई, तो अब ये चौंसठ जो है 70% का मान हो गया चौंसठ। ठीक है, तो हमको निकालना है 100% का मान। तो 100% का जब मान निकालना है तो हो जाएगा चौंसठ बटे सत्तर गुणा सौ। ठीक है, ये सब कॉन्सेप्चुअल चीज़ है, इसको ऐसे ही बनाया जाता है और इसको इस पर पहुंचने के लिए बहुत मेहनत करेंगे तब यहाँ पर पहुंचते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये कट गया, ये कट गया, ये हो गया 640 बटे सात। ठीक है, अब इसको भाग करेंगे, सात एकम सात, सात नियम तिरसठ, एक यहाँ बचेगा दस हो गया, सात एकम सात, फिर तीन बचेगा, दशमलव लगाएंगे तो ये हो जाएगा तीस हो जाएगा, सात चौक अट्ठाईस, उसके पश्चात सात दूनी चौदह, तो इक्यानवे दशमलव चार दो पूरा का मान आ रहा है अगर हम इसको सत्तर परसेंट माने तो। तो चूंकि यहाँ पर विद्यार्थी है तो उसको हम इस प्रकार से तो बिल्कुल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इक्यानवे दशमलव चार दो का अर्थ होता है इक्यानवे सैगो और ये उसका टुकड़ा। भाई अगर वो कोई वस्तु होता, फल होता, तो निश्चित तौर पे मान सकते थे उत्तर मिल गया, लेकिन ये जो है संपूर्ण में होना चाहिए, पूर्ण संख्या में होना चाहिए। तो लगभग कितना आ रहा है ये इक्यानवे आ रहा है, है ना भाई। तो अब इसमें देखो कि अस्सी में हम क्या जोड़ें कि इक्यानवे आए, हम जोड़ेंगे ग्यारह तो हो गए इक्यानवे। तो ग्यारह के आसपास कौन आ रहे हैं, तो ग्यारह के आसपास आ रहा है उत्तर ऑप्शन सी बारह। तो इस समूह में यदि हम बारह और लड़कियों को शामिल करते हैं तो इसमें लड़कों का मान लगभग जो है सत्तर प्रतिशत हो जाएगा। ठीक है, ये ऐसा होना था। अब इस प्रकार से भी नहीं दिया गया, तो अब इसी प्रश्न को हमने इस प्रकार से भी तैयार किया। अस्सी विद्यार्थी का एक समूह पिकनिक पर गया। इस समूह में बीस प्रतिशत विद्यार्थी लड़कियां हैं तथा शेष लड़के हैं। इसमें कितने लड़कों के स्थान पर कितने लड़कों के स्थान पर लड़कियों को शामिल किया जाए कि समूह में लड़के सत्तर प्रतिशत हो जाए। अर्थात इसमें इस शब्द को भी दिया जा सकता था। ठीक है, तो यहाँ पर कैसे बनेगा ये, अस्सी विद्यार्थी हैं, अस्सी का बीस प्रतिशत जो है बालिका है, गर्ल है, और अस्सी का अस्सी प्रतिशत जो है बॉय है, बालक है। अब इसका संख्यात्मक मान हो गया सोलह, इसका हो गया चौंसठ। ठीक है, यहाँ तक सोलह और चौंसठ। अब इसमें कहा जा गया है कि कितने लड़कों के स्थान पर लड़कियों को शामिल किया जाए कि समूह में सत्तर परसेंट लड़के हो जाए। तो देखिए अब इसमें क्या आ जा रहा है कि इसके स्थान पर कितने लड़कों के स्थान पर लड़कियों को, अर्थात अगर इसमें से चौंसठ में से हम एक को कम करते हैं तो ये एक जो है जा कर के इसमें जुड़ेगा, अर्थात इसमें अदला बदली हो रहा है, ये प्लस वन हो जाएगा। अगर हम दो को कम करेंगे, है ना, दो विद्यार्थी को, दो लड़कों को कम करेंगे तो दो लड़का इसमें चले जाएगा, तो ये दो लड़के के स्थान पर दो लड़कियां इसमें आ जाएंगे, है ना भाई। तो कहने का मतलब ये है कि इन दोनों में बदलाव हो रहा है, इसमें कोई बदलाव नहीं हो रहा है संपूर्ण में। ठीक है, तो जब संपूर्ण में बदलाव नहीं हो रहा है तो सीधा सीधा अस्सी का आप निकाल दो सत्तर परसेंट, अस्सी गुणा सत्तर परसेंट बटे सौ, तो ये हो जाएगा आपका आठ सत्ते छप्पन। तो पहले विद्यार्थियों की संख्या है चौंसठ, ठीक है। तो चौंसठ में से आप छप्पन को घटाओ, बच गया आठ बचा। तो इन्हीं आठ को जो है, इन लड़कों के स्थान पर, ये आठ लड़कों की संख्या है, ठीक है, तो इन आठ के बजाय आठ लड़कियों को इस समूह में शामिल करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर चौंसठ में से आठ माइनस हो जाएगा और सोलह में जो है, सोलह लड़कियों में जो है आठ जुड़ जाएगा। तो इस प्रकार से जो नया मान आएगा चौबीस लड़कियाँ और छप्पन लड़कियाँ बॉय, ठीक है, ये गर्ल हो जाएंगे, ये बॉय हो जाएंगे। तो अब इसका जब प्रतिशत निकालोगे तो अस्सी का तीस प्रतिशत होगा चौबीस और अस्सी का सत्तर प्रतिशत होगा छप्पन। तो इस आधार पे उत्तर ये होना था। कब? जब उसमें प्रश्न में लिखा जाता कि कितने लड़कों के स्थान पर लड़कियों को शामिल किया जाए, ठीक। तो इस प्रश्न में हमने देखा कि निश्चित तौर पर इसमें मिस्टेक है, गलतियां हैं, ठीक है। तो ये जो है प्रश्न इस पेपर में गलत प्रिंट हुआ है, कॉन्सेप्ट में फिट नहीं बैठ रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा ये एनालिसिस था। आपका क्या अभिमत है ज़रूर बताइएगा। हो सकता है कुछ नए विचार आएंगे तो बिल्कुल उसको शेयर कीजिएगा, क्योंकि जब हम इसमें चिंतन और मनन करते हैं तो गणित में नए नए चीज़ों का जनरेशन होता है, ठीक है। आपके सुझाव सादर आमंत्रित है। जुड़े रहिएगा Ujjwal Lakshya यूट्यूब चैनल से। नमस्कार।